लगातार हो रही तेज बारिष से जन जीवन अस्त व्यस्त मौदहा हमीरपूर कस्वे सहित छेत्र में मंगलवार रात हो रही लगातार तेज बारिष से कस्वे सहित छेत्र में जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया और लोगों को घरों से निकलना मुश्किल हो गया छेतर में हो रही तेज बारिश से रेलवी लायनों पर बने अंडर पासों में पानी भढ़ जाने की कारण लगबख एक दर्जन गाउं का कसबे से समपर कट गया तो वहीं लगातार हो रही बारिश से छेतर में कच्चे मकानों के गिरने का सिलसला शुरू हो गया जो लगातार जारी है जबकि नगरपाली का द्वारा नालों को सही तरीके से सपाई होने की मलीक हुआ चौरा है कि आसपास की दुकानों पर पानी भड़ जाने से लाखों रुपए का सामन खराब हो गया जिससे दुकानदारों ने आक्ट्रोस जटाते हुए जाम लगा दिय हाला कि मौसम की गतिविदियों को देखते हुए माना जाए तो अगले 24 घंटों तक इस आफ़त की बारस से राहत मिलने का नुमान नहीं दिखाई दे रहा है पर चाला ये परागहह जिससे था है मचिए देख रहा है वारत देख घिससा रहा हुए जपकि पर है हम परेस आखलें। मोदहासी अमित कुमान की रिपोर्ट